नमस्कार दोस्तों मौसम ताजा समाचार में आप सभी का हार्तिक स्वागत है और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी की सबसे बड़ी खबर चक्रवाती तूफान की भारती राज्यों में एंट्री हो गई है और भारती राज्यों में एंट्री होते ही कई जगे जमाजम बारिस ओलवरष्टी और तेज आंधी का दोर सुरू हो गया है साथियों अगले 48 से बैतर घंटों में कौन-कौन से राजियों में भारी बारिस होगी कहां पर फसलों का नुकसान होगा कहां पर तीज आंधी चलेंगी मोसम विबाग के द्वारा अभी अभी नई लिस्ट जारी कर दी है साथ यो बता दें फिर से मुसीवत में किसान आने वाला है क्योंकि मद्दे पर देश के लगबग 28 जिलों में बारिस और ओलवरेश्टी का अलर्ट जारी कर दिया गया है राजिस्थान के अलवर में बारिस वे ओलवरेश्टी से फसल बरबाद हो गई है मुखे मंत्री गहलोत ने गिर्दावरी कराने के निर्देश दिये है बिहार के पटना में फिर दोस्तों मौसम बदला है और आज और कल भारी बारिस हो सकती है वही राजिस्थान और अरुनाचल प्रदेश में बीते राद दोस्तों भूकम्प के तेज जटके महसूस किये गए है फतेयाबाद में ओलवरेश्टी से रतिया के छे गाउं प्रभावित हुए है 2000 एकड में गेहूं की फसल को नुक्सान हुआ है वही साथियों आपको बता दें कि बदरपुर बोर्डर साइड बारिस के बाद मत्रा रोड पर भारी जल भरा हो गया है 12 गंटे बाद भी निकाशी नहीं हो सकी इतनी जबरदस्त बारिस हुई है आईमडी ने अगले तीन दिनों तक भारी बारिस ओलो की चेतावनी जारी की है तमिलाडू, केरल, आंदी, तूफान की आसंका है और उत्तर भारत की दिल्ली, हरियाना, पंजाब, राजिस्थान, मद्धि परदेश, बिहार और जारखंड राज्यों में भारी बारिस का अलर्ट जारी किया गया है पंजाब में बारिस और ओलवरष्टी से 2000 एकड में गेउं की फसल खराब हो गई है इसी के साथ में आपको बता दें, 36 गड में अगले 2-3 दिन गरत चमक के साथ हलकी बारिस की संभावना जताई गई है ओडिसा में दोस्तों बता दें कि बारी बारिस हो सकती है वहीं मद्दे प्रदेश में अगले 2 दिन 50 किलोमेटर प्रति गंटी की रफतार से आंधी चलेगी और बारी बारिस की चेतावनी दी गई है राजस्थान के बारिस और उलवरिष्टी से हजार बीगा फसल बरबाद हो गई है किसानों ने दोस्तों गिरदावरी की मांग की है तो उत्तर प्रदेश में किसान भाईयों को सावधान कर दिया गया है यूपी में आज और कल आंधी तूफान के साथ बारिस का अनुमान लगाया गया है तेश जिले यहां पर हाई अलर्ट पर रखे गए है देश का एक मातर चैनल है जिस पर मौसम से जुड़ी बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारे दी जाती है इसलिए अभी ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को प्रेस जरूर कर लें देश में मौसम का उलट पेर जारी है कभी गर्मी और कभी बरसात से लोग परिशान है उत्तर से लेकर दक्षिन तक बारिस को लेकर अलर्ट जारी किया गया है मौसम की जानकारे देने वाली स्काइमेट वेदर के मुताबिक कल और परसो तमिलाडू केरल में आंधी पानी की आसंका है और इसके लिए चेतावनी जारी कर दी गई है उसका कहना है कि इन राज्यों के मौसमी गत्विदियों का असर पड़ू सी राज्यों पर भी पड़ेगा और इसके लिए पूरे दक्षिनी भारत में दोस्तों अगले 48 गंटे मौसम खराब ही रहेगा हलांकि करनाटक, तमिलाडू, आंधर परदेश और तेलांग अना में हलकी बारिश के आसार जताए गए पिशाम भाईयों बताते चलें एक जो साइकलोनिक प्रेसर है याने की चक्रवाती तूफान का भावर है वो 36 गड़ के उपर बनता दिख रहा है जिसकी वज़े से यहां पर तेज बारिश की आसंका बनिक हुई है जहां इसका इमेट यह कह रहा है वहीं दूसरी और भारतिय मौसम भाग ने अपने अपडेट में कहा है कि दिल्ली, उत्तरप्रदेश, मद्देप्रदेश, चत्तिसगड, हिमाचल प्रदेश, उत्राखंड और कस्मीर, राजस्थान में दूस्तो भारी बारिश होगी दिल्ली में बीते रात जमकर बरसात हुई जिसकी वज़े से आज मौसम यहाँ पर खुसनुमा बना हुआ है हालांकि आज भी यहाँ बादल चाय हुए है और अगले 24 गंटे तक यहाँ पर बरसात हो सकती है बारिश की वज़े से मौसम हलका सा दोस्तो सर्द हो गया है अगर NCR की बात करें तो नोईडा में आज नियुनतम तापमान 15 डिग्री ही पहुँच गया है और अब दोस्तो देख लेते हैं बारिश और ओलव रष्टी की कहां कहां आसंका है तो उत्तर प्रदेश के 32 जिलो, मद्य प्रदेश के 14 जिलो और राजिस्थान के 10 जिलो में बारिश और ओलव रष्टी के साथ तेज अंदर की आसंका बनी हुई है जिसके वज़े से लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ सकता है महराष्ट, गोवा, कोकन, तमिल नाडू, करना, टक, आंदर प्रदेश और पूर्वतर के राजियों में भी तेज बारिश का अनुमान है और पहाडों पर भी बारिश की आसंका बनी हुई है मौसम से जोड़ी बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें साथ ही आप हमारी वीडियो के सराज्जे से देख रहे हैं कॉमेंट बोक्स में हमें अब इससे बता कर जाएं दन्यवाद दोस्तु जे हिंद जे भारत वंदिवात्रम